Hello friends, welcome to High Study. Employees provident fund organisation की ओर से एक एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जा रहा है स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए। आज ये एग्ज़ाम एक अगस्त को कंडक्ट करवाया जा रहा है और इसकी जो फ़र्स्ट शिफ्ट है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे फ़र्स्ट शिफ्ट की कंप्लीट एनालिसिस, क्या क्या एग्ज़ाम का पैटर्न रहा है, बैंकिंग रहा है, एसएससी रहा है, क्या क्या टॉपिक्स पूछे गए हैं, जीके में क्या आया था और आप लोगों की जो रीजनिंग है उसमें क्या आया था। इंग्लिश में कंप्लीट एनालिसिस देखने वाले हैं जो आप लोगों की फर्स्ट शिफ्ट कंप्लीट हुई है। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं जो इसका जो लेवल देखने को मिला है कि लेवल कैसा रहा है एग्जाम का, तो मॉडरेट रहा है। और एक चीज़ मैं आप लोगों को बता देता हूँ, एसएससी वाले भी ध्यान रखिएगा और स्टेनो वाले भी, इसमें कोई भी सेक्शनल टाइमिंग नहीं है कि एक पर्टिकुलर सेक्शन के लिए कोई टाइमिंग फिक्स है, तो ऐसा कोई सेक्शनल टाइमिंग नहीं है। आप एक पर्टिकुलर सेक्शन पर जितना मर्जी टाइम दे सकते हैं, लेकिन आप लोगों का ओवरऑल टाइम कम पड़ जाएगा। अगर आप लोगों ने एक पर्टिकुलर सेक्शन को सबमिट कर दिया है, फिर आप लोग वापस से उस सेक्शन पर नहीं आ सकते हैं, इस तरीके से है, लेकिन सेक्शनल टाइमिंग नहीं है। तो ये ध्यान रखिएगा जिनका भी एग्जाम नेक्स्ट शिफ्ट में होगा और एसएससी वाले जो हैं जिनका एग्जाम अट्ठारह, इक्कीस, बाईस, तेईस अगस्त को होने वाला है। अब देख लेते हैं टॉपिक वाइज किस किस टॉपिक से क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। सबसे पहला सेक्शन आता है आप लोगों का जीके वाला, ईजी टू मॉडरेट सेक्शन था। अब इसमें क्या था, आप लोगों के करंट अफेयर के क्वेश्चन पूछे गए चार से पाँच, एक दो क्वेश्चन दो हज़ार बाईस के थे और कुछ क्वेश्चन दो हज़ार तेईस के थे। उसके बाद जो क्वेश्चन आया था आप लोगों का रिवर से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था। उसके बाद आप लोगों का पॉलिटी से क्वेश्चन आया था कि वोटिंग एज कितने रिड्यूस कर दी गई थी, इक्कीस से अट्ठारह साल हुई थी। तो ये कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था, तो ये था आप लोगों का सिक्सटी वन नाइनटीन एट्टी नाइन में ये अमेंडमेंट हुआ था। उसके बाद क्वेश्चन सोलर सिस्टम से आए हैं, ज्योग्राफी से क्वेश्चन आप लोगों के ज़्यादा आए थे, रिवर में आप लोगों को बता चुका हूँ। उसके बाद ज्योग्राफी से ज़्यादा क्वेश्चन आए, फिजिक्स के क्वेश्चन भी आए हैं, आप लोगों के साइंस के क्वेश्चन भी आए हैं। इंटेंसिव वेलोसिटी होगी और साउंड यूनिट, साउंड की यूनिट क्या होती है, इस टाइप के। तो ये था आप लोगों का जीके का रिव्यू। जीके में अगर आप लोगों से पूछा जाए तो ये इन्होंने एसएससी लेवल की जीके पूछी है, किसकी, एसएससी लेवल की। कुछ आप लोगों की हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, साइंस, इन सबको टच किया है। तो इनके बेस पर ही मैं आप लोगों को एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करवाऊंगा जिनका भी एग्जाम एसएससी वाला है। तो ये था आप लोगों का जीके का रिव्यू। तो जिनको भी जीके के क्वेश्चन याद है तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, जिससे जैसे पचास क्वेश्चन कलेक्ट हो जाएंगे मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा, एक विद आंसर भी और एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा। तो जीके के जिनके भी क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट में हो चुके हैं और उनको क्वेश्चन याद है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट में कमेंट कर दीजिएगा जो जो क्वेश्चन आप लोगों को याद है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पर। नेक्स्ट सेक्शन आता है आप लोगों का इंग्लिश वाला, ये लेंथी था और पैटर्न इसका क्या था, इसमें आप लोगों के इंग्लिश का कंप्रिहेंशन पूछा गया था जो लेंथी था। नरेशन जो होता है आप लोगों का डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो गया, एक्टिव पैसिव था, ये भी पूछे गए हैं सात से आठ क्वेश्चन। उसके बाद स्पेलिंग जो करेक्शन करना होता है चार क्वेश्चन इसके पूछे गए थे। नेक्स्ट आता है आप लोगों का, हाँ इंग्लिश में ये तो ये पूछा गया था, बाकी एंटोनियम सिनोनिम्स थे। तो ये इंग्लिश का पैटर्न था। आप लोग बताइएगा जो भी आप लोग को याद है इंग्लिश में कि सर इस इस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे।
तो इंग्लिश आप लोगों की एसएससी वाली ही पूछी गई थी। अब चलते हैं रीजनिंग पे। रीजनिंग का ओवरऑल रिव्यू मिल चुका है। तो रीजनिंग में आप लोगों की बैंक, ये क्या नाम, रीजनिंग में आप लोगों का मिक्स पैटर्न था, बैंकिंग भी था और एसएससी था। और रीजनिंग में आप लोगों को याद रखना है कि मैथ भी पूछा गया है, कभी आप लोग सिर्फ रीजनिंग पढ़ के जाओ तो मैथ भी पूछा गया है, परसेंटेज थी, और कोई भी एडवांस मैथ नहीं पूछा गया। मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुका हूँ, जब मैंने स्ट्रेटजी बताई थी epfo की कि एडवांस मैथ नहीं आएगा, तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा कोई भी एडवांस मैथ का क्वेश्चन नहीं था। टाइम एंड वर्क से क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन ईजी था, ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन आया है, एस आई सी आई से क्वेश्चन आया है, ये प्योरली अर्थमेटिक है। उसके बाद रीजनिंग में आप लोगों को सीटिंग अरेंजमेंट भी पूछी है, पजल भी पूछी है, तो आप लोग बेसिक पजल जो क्लर्क लेवल की है वो कर कर जाइएगा। परसेंटेज आप लोगों को बता चुका हूँ, रॉन्ग नंबर सीरीज आप लोगों की पूछी थी, प्रॉफिट लॉस से भी क्वेश्चन आया है, टाइम एंड वर्क के तो क्वेश्चन दो तीन थे। उसके बाद L C M S C F से क्वेश्चन था, तीन से चार क्वेश्चन आप लोगों को टाइम एंड वर्क से थे, वही क्वेश्चन आप लोगों का एवरेज से था, और एक क्वेश्चन आप लोगों का कंपाउंड इंटरेस्ट था, और दो क्वेश्चन आप लोगों के सिंप्लीफिकेशन के थे। तो ये था आप लोगों का रीजनिंग का रिव्यू, मिक्स था आप लोगों का एसएससी एंड बैंकिंग वाला। और ये आप लोगों का इंग्लिश आप लोगों की एसएससी थी, और जीके तो इजी टू मॉडरेट थी, बाकी एसएससी और इस तरह की थी, करंट अफेयर था। तो जिनका भी एग्जाम था फ़र्स्ट शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है, तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि फ़र्स्ट शिफ्ट में जिसको कोई भी क्वेश्चन याद है तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, जिससे ज-, मेरे पास जैसे पचास क्वेश्चन आ जाएंगे मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। और अगर आप लोग चाहते हैं कि सेकंड शिफ्ट की एनालिसिस की जाए उसके लिए भी कमेंट करिएगा, और पचास क्वेश्चन जो आए हैं उनके एनालिसिस चाहते हैं तो वो भी आप लोग कमेंट करिएगा। बस क्वेश्चन आप लोग शेयर कर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, या फिर आप लोग क्वेश्चन मुझे व्हाट्सअप पर भी कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर है मेरा seven four zero nine seven eight one eight two eight. इस नंबर पर आप लोगों को जो भी क्वेश्चन याद है व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। और सेकंड शिफ्ट वाले जिनका भी एग्जाम है वो भी ध्यान रखिएगा कि इस नंबर पर आप लोग रिव्यू दे दीजिएगा। तो अगर आप लोगों को हाई स्टडी चैनल की ओर से की गई एनालिसिस पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब रखिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। जैसे ही सेकंड शिफ्ट कंप्लीट होगी उसकी भी एनालिसिस मिलेगी आप लोगों को, और एसएससी की तो कंप्लीट एनालिसिस मिलने वाली है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।